So hello everyone, my name is Abhishek Gohel. Welcome to my channel basicmaths. इससे पहले मैंने आपको matrix के टाइप्स के बारे में बताया था, अलग-अलग चार वीडियो मैंने बनाए थे उस पर। सो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं characteristicequation, characteristicroots क्या होते हैं और eigenvalues क्या होती है। आप characteristicroots बोलो या फिर eigenvalue बोलो, दोनों सेम ही होते हैं। और वो होते क्या हम किसे फाइंड आउट कर सकते हैं वो हम आज वीडियो में देखने वाले हैं। सो इससे पहले अगर आप नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। सो बिना कोई टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले ये eigenvalue हम फाइंड आउट कैसे करेंगे और ये वैलिड eigenvalue वैलिड किस matrix के लिए होती है। eigenvalue हमेशा एक बात याद रखना, हमेशा हम स्क्वायर matrix होगा उसी के लिए फाइंड आउट कर सकते हैं। स्क्वायर matrix मतलब क्या, two cross two, three cross three, four cross four, ऐसे ही एन क्रॉस एन का matrix. टू क्रॉस थ्री होगा तो हम उसकी eigenvalue फाइंड आउट नहीं कर सकते, थ्री क्रॉस फोर होगा, फोर क्रॉस टू होगा, तो ऐसे matrix में हम eigenvalue फाइंड आउट नहीं कर सकते। सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर matrix जो होगा उसी में हम ये रूट्स और आइगन वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं। सो हम अब देखते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर कोई matrix ए है जो कि स्क्वायर matrix है, तो हम अगर इसे eigenvalue फाइंड आउट करनी है तो हम इसे इस फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, ए माइनस लेमड़ा आई। ये लेमड़ा क्या होगा, जब भी हम उसे ए माइनस लेमड़ा आई के फॉर्म में लिखेंगे उसके बाद जो लेमड़ा मिलेगा वो होगी इसकी eigenvalue. eigenvalue बोलिए आप, या फिर इसे बोल सकते हैं जो मैंने यहाँ पर लिखा है characteristicroots, लेटेंट वैल्यू, बहुत सारे नाम होते हैं, हम उसे बुला सकते हैं उस नाम से, ठीक है। और आई क्या होगा, unit matrix, unit matrix A minus lambda I, ठीक है। अब हम एक एग्जांपल देखते हैं। अगर ये matrix है ए टू फोर फाइव थ्री और इसकी हम अगर पूछी हो इक्वेशन, characteristicequation क्या होगी और रूट भी eigenvalue फाइंड आउट करो, या फिर इसी की जगह characteristicroots. अगर हमें ये सब पूछा है तो हम इसे फाइंड आउट कैसे करेंगे वो हम देखते हैं। सबसे पहले मैंने क्या कहा, ये स्क्वायर matrix होना चाहिए, ये स्क्वायर है बिल्कुल, ये टू क्रॉस टू का matrix है, दो रो दो कॉलम, तो इसकी हम eigenvalue फाइंड आउट कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करना होगा, ए माइनस लेमडा आई में इसे कन्वर्ट करना होगा और उसको हम क्या करेंगे, ए माइनस लेमडा आई ये determinant is equal to zero से हम इक्विवेलेंट करेंगे, ठीक है। तभी तो हम लेमडा की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं ना। तो देखिए क्या होगा ये? Two minus lambda four five three minus lambda होगा। ये समझ में आया ऐसे क्यों हुआ? यहीं पर लेमड़ा क्यों आया, यहीं पर क्यों नहीं आया? क्योंकि यहाँ पर देखिए ए माइनस लेमड़ा आई है, आई क्या होगा हमेशा? वन ज़ीरो ज़ीरो वन होगा। तो हम अगर इसे लेमड़ा से मल्टीप्लाई करेंगे तो one into lambda, one into lambda, यहाँ पर लेमड़ा से मल्टीप्लीकेशन होगा तो ज़ीरो हो जाएगा। तो ए माइनस लेमड़ा है मतलब टू माइनस लेमड़ा, तो two minus lambda, four minus zero तो four, five minus zero five, three minus lambda तो थ्री माइनस लेमड़ा। ठीक है, समझ में आया? इस तरीके से ये हो सकता है। हम इज इक्वल टू ज़ीरो करेंगे तो हम इसका इक्वेशन फाइंड आउट करेंगे। कैसे? इसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे। वो कैसे होगा? इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन माइनस इन दोनों का, वो मैं आगे बताता हूँ। तो इन दोनों का पहला मल्टीप्लिकेशन करेंगे, two minus lambda into three minus lambda minus इन दोनों का फाइव इंटू फोर ट्वेंटी। अब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन क्या होगा? Two into three six minus two lambda minus three lambda minus minus plus lambda square minus twenty is equal to zero. तो क्या होगा इसका? लेमड़ा स्क्वायर प्लस होगा कि माइनस होगा? Minus five lambda minus fourteen is equal to zero. तो देखिए ये जो आई ना, इसे हम कहते हैं characteristicequation. ये होगी characteristicequation. ठीक है, इसे हम सेकंड ऑर्डर क्वाड्रेटिक इक्वेशन के साथ कंपेयर कर सकते हैं। A square minus five x minus fourteen ऐसे लिख सकते हैं ना। तो इस इक्वेशन में हमें लेमड़ा की वैल्यू फाइंड आउट करनी होगी। तो कैसे करेंगे, कैसे होगा? Fourteen is equal to seven into two कर सकते हैं, और माइनस फाइव लाना है तो minus two plus sorry plus two minus seven करेंगे तभी माइनस फाइव आएगा ना। इन दोनों की मदद से देखिए इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन फोर्टीन और इनका सब्ट्रैक्शन क्या होगा? माइनस फाइव। इस तरीके से हमें सेटिंग करके लाना है आंसर। तो क्या होगा? लेमड़ा स्क्वायर, ठीक है, minus seven lambda plus two lambda minus fourteen. ठीक है, देखिए माइनस सेवन प्लस टू क्या आ गया? माइनस फाइव आएगा ना। तो इस इन दोनों में जब क्या करेंगे, लेमड़ा कॉमन लेंगे तो बचा क्या? लेमड़ा माइनस सेवन इन दोनों में से प्लस यहाँ पर क्या टू कॉमन लेंगे तो बचा क्या? लेमड़ा माइनस सेवन। ये दोनों सेम आना चाहिए। तो lambda minus seven lambda plus two is equal to zero. तो लेमड़ा की दो वैल्यू आई सेवन और माइनस टू। ठीक है, तो ये होगा eigenvalue हमारी। क्या होगी? eigenvalue या फिर characteristicroots. ठीक है, देखिए ये तो हो गई हम कैसे स्टेप बाय स्टेप मेथड करके इसकी लेमड़ा फाइंड आउट या फिर एक characteristicequation फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर आपको एग्जाम में पूछा है तो यही मेथड से करना होगा, पर अगर एमसीक्यू है और अगर आपको जल्दी से सोल्व करना है तो मैं आपको एक शॉर्टकट तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से ये characteristicequation फाइंड आउट कर सकते हो और उसी के साथ eigenvalue भी फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। सो बने रहेगा। जब भी मैं टू क्रॉस टू matrix दिया हो तो उसका एक फॉर्मूला हो, फॉर्म होता है characteristicequation का। क्या होता है? Lambda square minus trace into lambda plus determinant of that matrix, ठीक है। ये ट्रेस क्या होता है मैं बताता हूँ। फॉर एग्जांपल हमने अभी थोड़ी देर पहले एक matrix देखा, क्या था वो? 2 4 5 3। अगर हमें इसकी characteristicequation फाइंड आउट करनी है तो हम इस फॉर्मूले की मदद से कैसे कर सकते हैं? तो यहाँ पर लैम्बडा स्क्वायर तो पहले ही आ जाएगा। अब ये ट्रेस क्या होता है, देखिए ट्रेस इक्वल टू होता है ये जो दोनों डायगोनल है ना, लीडिंग डायगोनल, उन दोनों का समेशन टू प्लस थ्री क्या होगा? फाइव। इन दोनों का समेशन टू प्लस थ्री फाइव, वो होगा ट्रेस। तो ट्रेस क्या आया? फाइव इंटू लैम्बडा। अब प्लस डिटर्मिनेंट, तो इसका डिटर्मिनेंट क्या होगा? टू क्रॉस टू का बहुत आसान होता है, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन सिक्स माइनस इन दोनों का ट्वेंटी, तो क्या आया? माइनस फोर्टीन। तो प्लस क्या होगा? डिटर्मिनेंट माइनस फोर्टीन है तो डायरेक्ट माइनस फोर्टीन। देखिए characteristicequation आपने कुछ सेकंड में ही निकाल दी। अब इसकी मदद से आप रूट्स या फिर eigenvalue बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यह बहुत सिंपल होता है, इसमें कुछ भी टफ नहीं है। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को एक बार फिर से देखिए। कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं आपको आंसर दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। And thank you so much for watching this video.